रविवार को गढ़वा रंका विधानसभा क्षेत्र के शहरी और ग्रामीण इलाकों से झामुमो छोड़कर 700 से अधिक लोग भाजपा में शामिल हुए। गढ़वा शहरी क्षेत्र के गढ़देवी मोहल्ला, शहीजना मदरसा रोड और मुख्य बाजार के लगभग 300 से अधिक लोगों ने भाजपा का दामन थामा। भाजपा में शामिल होने वालों का स्वागत एनडीए प्रत्याशी और पूर्व विधायक सत्येंद्र नाथ तिवारी के आवास पर भाजपा नेता विनोद चंद्रवंशी और चंद्रवंशी सेना के अध्यक्ष सनी चंद्रवंशी ने माला पहनाकर किया। दूसरी ओर भाजपा प्रत्याशी ने विभिन्न स्थानों पर आयोजित जनसंपर्क कार्यक्रमों में 400 से अधिक लोगों को पार्टी में शामिल कराया। इस अवसर पर सत्येंद्र नाथ तिवारी ने कहा कि गढ़वा रंका विधानसभा के सभी प्रखंडों में भाजपा के पक्ष में लहर है और जनता प्रधानमंत्री मोदी को अपनी गारंटी के रूप में देखती है। उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री ने गरीबों के हित में राशन जैसी योजनाओं की शुरुआत की है। सत्येंद्र नाथ तिवारी ने मंत्री के पिछले पांच वर्षों के कार्यकाल में मनरेगा योजना में फैली अनियमितताओं का उल्लेख किया और कहा कि गरीबों के लाभ की राशि वेंडरों द्वारा हड़प ली गई। बालू की कमी के कारण पीएम आवास योजना के तहत गरीबों के घर अधूरे पड़े हैं, जिससे लोग खुले आसमान के नीचे रहने को मजबूर हैं। उन्होंने कहा कि बालू पर मंत्री का एकाधिकार कायम है, जिससे रोजगार के लिए ट्रैक्टर चलाने वाले लोग बेरोजगार हो गए हैं और कुछ ट्रैक्टर तो थानों में जब्त किए गए हैं। तिवारी ने आरोप लगाया कि प्रखंड से लेकर अंचल कार्यालयों में रिश्वतखोरी का बोलबाला है, जहां एलपीसी और अन्य दस्तावेजों के लिए मोटी रकम ली जा रही है। उन्होंने जनता से वादा किया कि भाजपा की सरकार बनने पर मंत्री के कुशासन का अंत होगा और पारदर्शी व्यवस्था लागू की जाएगी, ताकि प्रखंड, अंचल और थाना स्तर पर आम लोगों के काम समय पर पूरे हो सके। सत्येंद्र नाथ तिवारी ने महिलाओं के खाते में हर माह इक्कीस सौ रुपए जमा करने, गरीबों को पक्का मकान देने और बालू के मुफ्त आपूर्ति जैसी योजनाओं की भी बात की। अपने जनसंपर्क अभियान के दौरान उन्होंने पीएम मोदी के हाथों को मजबूत करने और भारी बहुमत से भाजपा को जीत दिलाने का आग्रह किया। मौके पर बड़ी संख्या में लोग मौजूद थे।